लौर्ड किश्णा नमायन और गुर्ड मॉर्डिंग तू आल आफ यू माय ओल स्वीट दियर श्ट्वेन वेलकम इन माय ओनलाइन क्लासेश दियर श्ट्वेन टोड़े वी डिश्कस अवाउट इंसेक्टिबॉरस प्लांट्स कीट वच्छी पॉधे प्यार विद्ध्यारति जो है उस नाइट्रोजन को डारेक्ट्ली यूज नहीं कर पाते हैं तो कीट वच्छी पॉधे जो हैं इंसेक्टिबॉरस प्लांट कें फोटोसंथेसिस मतलब यह फोटोसंथेसिस कर सकते हैं एट दे फीड ओन इंसेक्ट फिल्फिल देयर रिक्वाइर्मेंट आफ क्योंकि यह फुल्फिल कर सकें नाइट्रोजन की रिक्वाइर्मेंट को अब नाइट्रोजन की नीड क्यों है प्यारे बिद्धातियों नाइट्रोजन की नीड इसलिए है क्योंकि प्लांट को प्रोटीन बनाना है और प्रोटीन बनाने में अमाइनो एसिड एमाइड एनेस्टू पाए जाता है एने स्ट फंक्शनल ग्रुप के लिए कहीग ना कहीं यह ना इटोजन प्र पर डिपेंड रहते हैं है ना जासनथे साइस कावो हाईडि तो फोटो शिंतेसिस ओन ली यह कावो हाईड़ेड देे actor CS spielt को suivre ईस्टिबर्च प्रिचर प्रियूंट लिटों पीटर प्रिया निर्व इंडियूंड ग्रियूंड ग्लीट विए नुडन हमु सकते मैं नित्रोजन की कमी होगी दे उस इंसेक्ट प्रोटियन आ अ वी यौन्डोजूजिक नूत्रिचिन ये insect protein को nitrogen के source के रूप में use करेंगे this is kind of holozoic nutrition और इसको हम holozoic nutrition कहेंगे क्या कहेंगे holozoic nutrition the leaves of pitcher plants are modified into a pitcher like structure यानि कि pitcher plant की जो पतियां होंगी वो modified हो जाएंगी वो बदल जाएंगी किस में pitcher like structure में वो pitcher like structure बना लेंगी है ना प्यारे विद्ध्यार थी हो the tip of leaf form a lid और पती का जो ढखकन होगा जो lid होगा वो क्या करेगा यह ढखकन करने मान करेगा यह ढखकन बना लेगा lid बना लेगा the insect trapping in the pitcher plant और insect उस pitcher plant में आकर is directed down by the hair of pitcher pitcher के अंदर trap कर लिया जाएगा उसके अंदर जो hair है उसे बाहर नहीं निकल ले देंगे यहाँ पर बुरी तरह से फस्ट जाएगा there the insect is digested why the enzyme और pitcher के अंदर enzymes होंगे बड़ी मात्रा में present in the juice inside the pitcher जो juice में गुले हुए होंगे और कहीं न कहीं वो क्या कर देंगे उस insect को digest कर देंगे अभी हम animation वीडियो के दोरा भी समझने को सिस करेंगे ठीक है the mode of nutrition in which green plants make their own food what depend on insects for nitrogenous food is called insectivorous nutrition यहां यह भी एक तरह का mode of nutrition है जहां पर हरे पहुत है अपना भोजन बनाते हैं लेकिन कहीं न कहीं depends on insects इंसेक्ट पर डिपेंड होते हैं for nitrogenous food nitrogen की fulfillment करने के लिए है न इसकॉल्ड इंसेक्टि बोरस प्लांट nutrition तो से हम कीट भच्ची पोसल कहते हैं nutrition कहते हैं ग्रीन प्लांट विच मेक तेयर ओवन फूड वर्ट डिपेंड ओन इंसेक्ट फूर नाइट्रिजिन फूड आर कॉल्ड इंसेक्टि बोरस प्लांट इनकी ऐसे अहरे पौध है जो अपना भोजन बनाते हैं बट इंसेक्ट पेंड होते हैं नाइट्रिजन की फूफिल्मेंट के लिए प्लांट सच इस पिचर प्लांट जिसे की नेफेंथी कहते हैं संद्रियू ब्लेडर वर्ट ड्राइप्स देयर नीटिशनल पार्शली फ्रॉम दा स्वाइल एंड एट्मोस्फियर एंड पार्शली फ्रॉम इस्मॉल घ् colored तो हम इन सबको क्या कहेंगे इंसेक्टिबॉरस प्लांट कहेंगे थैदना स्वाइंस्ट हाव डर्च हुछる प्लांट ट्र्राइव एस फूड फॉट्रोम इसेक्ट कैसे ये मतलब भूजन ग्रह्र करता है तो पिचर पुलांट है यांधिशन लॉंग पिचर और यह कहीं कहीं क्या करता है hanging from the tip of a leaf यह पर लटका हुआ होता है जो आपक्स होता है जो सबसे उपर का सिरा होता है आपक्स मिस टॉप टॉप का जिसा होता है आफ दा लीप फॉर्म अलेट एक धकन का नमना करता है विच कें क्लोज इंड ओपन दा माउथ जिसका माउथ कैसा हो सकता है ओपन और क्लोज हो सकता है और पिचर का दे इनर सर्फिस और पिचर है यह डारेक्टली डाउनवार और इसके अंदर की तरफ हेर होते हैं जो नीच जाता है इंसेक्ट डाइजेस्ट और इंसेक्ट यहां पर डाइजेस्ट हो जाता है वाइदर डाइजेस्टिव जूस से की चीज इन दा पिचर तो अब हम एनिमेशन देखेंगे और उसमें समय नहीं कोशिज करेंगे डियर स्वेंट आप यहां पर इंसेक्टि बोरस प्लांट को देख सकते हो कि किस तरह से प्लांट बर्क करता है किस तरह से मसका डॉमेश्टिगा को अपने अंदर लेकर इसको डाइजेस्ट कर देगा यह प्लांट जो हैं फीड और इंसेक्ट वाइट ट्रैपिंग किस तरह से इंसेक्ट को ट्रैप कर लेंगे और डाज़ेस्ट कर देंगे ठीक है इसमें यह कुछ स्टक्चर से अब देखो इसने पूरी तरह से इसको अपने आप में कवर कर लिया है और डाज़ेस्ट के बाद भी इस तरह से आपको दिखेगा कि इसने पूरी तरह से इसकी अंदर की जो प्रोटीन है उसे कवर कर लिया है यह जो मस्का डॉमेस्ट कर आपको देखाई दे रहे हैं कहीं अभी ट्रैप हो जाएंगी इसी के अंदर घरेलू मक्की का नाम होता है मस्का डॉमेस्ट का आप समझ गया होंगे ओके प्यारे द्यारत हुए यहां पे आपको पिचर प्लांट्स बीनिस फ्लाइट ट्रेफ और सेंड्रियू के बारे में थोड़ा-थोड़ा समझाया गया है पिचर प्लांट्स को कहते हैं एरेसीनिया परप्रिया बीनिस फ्लाइट ट्रेफ को कहते हैं डायो नईया म्यूस सीपुला और सेंड्रियू का जो बाटनिका लैम है वो है ड्रॉसेरा इंटरमीडिया तो इन तीनों के ही जो इस्टक्चर यहां पे बने हुए है पिचर प्लांट्स में सबसे उपर वाला जो लेड है उसे हम कहते हैं होड ठीक हो नीचे वाला जो है वो पिचर है और कहीं न कहीं इसके अंदर आपको हेर दिखाए गए हैं जिसे इस्टिफ हेर कहते हैं जो डाउन वायड है जो प्रिवेंट करेंगे टू क्लाइम आउट ऑफ इंसेक्ट को चड़ने नहीं देंग लॉकेटेट टू बाउलाप्ट प्रिजेंट एड़ दा मार्जीनल साइट तो इसमें जगह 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 ग्लाइंट होंगी जो करेंगी एंजायम्स को डाइजस्ट करने के लिए संटिफ हैर होंगे जो कि डिटेक्ट कर लेंगे इंसेक्ट को ना देर लीप्स आर लीप्स होती है इसमें उपर ग्लाइंट होती है जिसमें ओस की बूलों जैसी चमकती है और जब यह चमकती है तो इंसेक्ट की तरफ दोड़े चले आते हैं है ना देयर लीप्स आर मॉडिफाइड इंटू टिनी फॉर्म्स इस वीडियो में आपने देखा था कि इंसक्टिबूरस प्लांच क्या होते हैं ठीक है ओके थेंक्यू थेंक्यू भई माच